निम्नलिखित कवियों में अष्टछाप कवि कौन है? सूरदास, तुलसीदास, रहीमदास, बिहारी लाल। तो सूरदास हैं। हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा? आदिकाल कहा, चारण काल कहा, वीरगाथा काल कहा कि सिद्ध सामंत काल कहा? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हमेशा याद रखिएगा वीरगाथा काल कहा। कुवेंपु का जन्म किस गांव में हुआ था? तो तमिलनाडु, धारवाड़, कश्मीर, कुप्पली। तो कुवेंपु से याद रखिएगा कुप्पली में इनका जन्म हुआ था। अंधेर नगरी के लेखक कौन है? प्रताप नारायण मिश्र, हरिकृष्ण प्रेमी, भारतेंदु हरिश्चंद्र या राम कुमार वर्मा। तो अंधेर नगरी के ये सबको पता है कि जो इसके लेखक हैं वो भारतेंदु हरिश्चंद्र, लेकिन आपको नहीं पता था तो एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिएगा। हिंदी साहित्य के इतिहास के सर्वप्रथम जो कवि हैं वो गादासी थे। गुप्त जी की रचनाओं में व्याप्त के फलस्वरूप इन्हें राष्ट्रकवि का सम्मान मिला। मातृप्रेम, भक्ति प्रेम, नारी प्रेम या फिर राष्ट्र प्रेम? तो राष्ट्र प्रेम। आदिकाल के लिए वीरगाथा काल का नाम किसने प्रस्तावित किया? तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा, महापंडित राहुल सांकृत्यायन या आचार्य रामचंद्र शुक्ल, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो आदिकाल के लिए वीरगाथा नाम जो प्रस्तावित किया था वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किया था। राज तरंगिणी के रचनाकार कौन है? तो कल्हण है। और किसी ऑप्शन पे आप बिल्कुल मत लगाइएगा, हमेशा याद करिएगा कि जो राज तरंगिणी के रचनाकार हैं वो कल्हण हैं। ठीक है। प्रबंधकार के अंतर्गत आते हैं कौन सी पाली? महाकाव्य, खंडकाव्य, आख्यानक गीत आते हैं। हमेशा याद रखिएगा, कभी भी मुक्तक ग्रंथ में मत लगाइए, गीति काव्य में मत लगाइएगा। चिंतामणि के रचयिता कौन है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। और इसको अच्छे से याद रखिए, चिंतामणि बहुत ही ज़्यादा जो पुस्तक है इंपॉर्टेंट है, रामचंद्र शुक्ल है, याद रखिएगा। वीरगाथा काल के कवि कौन नहीं है? तो सबको पता है, चंदबरदाई भी है, जगनीत भी है, मधुकर भी है, तो जो नामदेव है वो वीरगाथा काल के कवि नहीं है। अस्थायी भाव की संख्या कितनी मानी जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, हमेशा क्वेश्चन में आता है। तो अस्थायी भाव की जो संख्या होती है वो तीन, चार, आठ, नौ होकर के हमेशा नौ होती है। रामधारी सिंह दिनकर को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किसके लिए प्राप्त हुआ था? तो उर्वशी, जो कि रामधारी सिंह दिनकर की बहुत ज़्यादा ही फेमस पुस्तक थी, इसीलिए इनको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था। हार की जीत कहानी के कहानीकार कौन है? तो सुदर्शन है। और जो हार की जीत कहानी है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप याद रखिएगा। इसमें सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। हिंदी का पहला महाकाव्य कौन सा है? तो हमेशा देखिए इसमें पद्मावत, प्रिय प्रवास सब देखे कन्फ्यूज़न हमें होता है, लेकिन हमेशा याद रखिएगा हिंदी का पहला महाकाव्य जो था वो पृथ्वीराज रासो था, इसको बिल्कुल मत भूलिएगा। बरिया बीती बल गई पंक्तियों के रचयिता कौन है? तो कबीर दास जी हैं। ठीक है, बहुत सारे लोग इसको रहीम लगा देते हैं, लेकिन हमेशा याद करिएगा ये जो काव्य है वो कबीर दास जी का है। मणिकर्णिका के लेखक कौन है? तो ओम प्रकाश वाल्मीकि, डॉक्टर धर्मवीर, तुलसीदास, सूरजपाल चौहान। तो मणिकर्णिका के जो लेखक हैं वो तुलसीदास जी हैं।
पंच परमेश्वर कहानी जो कि बहुत फ़ेमस है, इसके लेखक कौन है? मुंशी प्रेमचंद्र हैं। बहुत सारे लोग इनको सुमित्रा नंदन पंत में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो हमेशा याद रखिएगा पंच परमेश्वर मुंशी प्रेमचंद की कहानी जो है है, ठीक है। प्रेमचंद्र के अधूरे उपन्यास का नाम क्या है? तो इन आप सबको पता है कि जो इनका एक उपन्यास जो पूरा नहीं हुआ था वो था वो था मंगलसूत्र। तोड़ती पत्थर के रचयिता हैं सूर्यकांत त्रिपाठी नारायण निराला। आचार्य भरत ने किस रस को सर्वाधिक सुखात्मक रस माना? तो इन्होंने संयोग रस को बहुत ज़्यादा सुखात्मक रस माना। इनमें से किस कवि ने प्रभांतक वीर काव्य की भी रचना की है? तो ग्वाल कवि और जो पद्माकर भट्ट हैं, इन दोनों ने ही वीर काव्य की रचना की है। काव्य के अंतर्गत पूर्वात्तर प्रसंगों से युक्त रचना कौन सी है? तो मुक्तक काव्य, हमेशा याद रखिएगा, मुक्तक काव्य जो है काव्य के अंतर्गत पूर्वांतर में प्रसंगों से युक्त रचना है, ठीक है। बीजक सबको पता है, कबीरदास है, इसको समझाने की जरूरत नहीं है। बीजक जो है कबीरदास की रचना है। इसके साथ ही कृष्णायन काव्यकृति के रचनाकार कौन है? तो जो कृष्णायन काव्यकृति है उसके रचनाकार हैं द्वारिका प्रसाद मिश्र जी। कंफ्यूज मत होइएगा, नोट कर लीजिएगा। जन्मेजय का नाग यज्ञ किसकी कृति है? तो ये जयशंकर प्रसाद की है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हमेशा पीजीटी में आया हुआ है, तो इसको अच्छे से ध्यान रखिएगा। छायावाद के प्रवर्तक का नाम क्या है? तो छायावाद के जो प्रवर्तक हैं उनका नाम है जयशंकर प्रसाद, क्योंकि छायावाद के प्रवर्तक हमेशा और हमेशा जयशंकर प्रसाद को ही मिलता है। प्रेम सागर के रचनाकार कौन है? तो लल्लू लाल, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको फिर से बता रही हूँ, प्रेम सागर के रचनाकार कौन है? लल्लू लाल, इसको बिल्कुल मत भूलिएगा। ये यूपी टेट, टीजीटी, पीजीटी हर में इंपॉर्टेंट है। वीर गाथा काल के सर्वश्रेष्ठ कवि हैं चंदवरदाई, सबको पता है। होरी मुंशी प्रेमचंद्र किस उपन्यास का प्रमुख पात्र था? तो होरी जो इनका गोदान था उसमें होरी एक जो है पार्ट था, जो है इनके मेन लीड में था। और निम्नलिखित में से सही कालक्रम कौन सा है? तो छायावाद के बाद प्रकृतिवाद, फिर प्रयोगवाद, फिर नई कविता, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पीजीटी और KVS के लिए, इसको याद रखिएगा। सुमित्रा नंदन पंत की कौन सी कृति है? तो सुमित्रा नंदन पंत जी की लोकायतन जो है, ये जो है सुमित्रा नंदन पंत की बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट कृति है। बाकी परिमल त्रिधारा लहर ये सब जो है जयशंकर प्रसाद की है। और भारतेंदु युग में हम दीवाने क्या हस्ती है और हम धूल उड़ाते चले प्रस्तुत काव्य के रचनाकार कौन है? तो ये भगवती चरण जो है वर्मा की कृति है। पृथ्वीराज रासो के रचनाकार कौन है? तो पृथ्वीराज रासो के रचनाकार बहुत इंपॉर्टेंट है और चंदवरदाई हैं, और इसको बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि पृथ्वीराज रासो चंदवरदाई जी ने लिखा हुआ है। निम्नलिखित में से दृश्य काव्य के भेद हैं। दृश्य काव्य के जो भेद जो है भेद होते हैं, हमेशा याद रखिएगा। ना रूपक होते हैं, ना महाकाव्य जो है होते हैं। इसका होता है नाटक, फिर एकांकी होता है, फिर महाकाव्य होता है, ठीक है। भारत भारती के रचनाकार कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, भरत भारती बहुत बार पूछा जाता है। तो भारत और भारती के जो रचनाकार है वो मैथिली शरण गुप्त है। बहुत सारे लोग धर्मवीर भारती में लगा देते हैं, मुझसे भी एक दो बार मिस्टेक हुई थी। तो भारत भारती के रचनाकार मैथिली शरण गुप्त जी हैं। हिंदी के सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम क्या था? हिंदी के सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम था उद्दंड मार्तंड, इसको याद रखिए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है हर एग्जाम के लिए। दोहा कोश के रचयिता कौन है? तो जो दोहा कोश के रचयिता है वो है सरहपा, ठीक है। वीडियो को।